बिहार के सियासी गलियारे से इस वक्त की सबसे बड़ी खबर सामने आ रही है। नमस्कार, darsh news में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। बड़ी खबर है, पूर्णिया से निर्दलीय चुनाव जीते Shankar Singh सीएम नीतीश कुमार को समर्थन देंगे। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है और इसका ऐलान Shankar Singh ने कर दिया है। जेडीयू को समर्थन देने का ऐलान Shankar Singh ने किया है। आपको बताएं कि पूर्णिया से उन्होंने निर्दलीय चुनाव जीता है और उसके बाद ये अब बड़ा ऐलान उन्होंने किया है कि वो सीएम नीतीश कुमार को समर्थन देंगे, यानी जो सरकार है बिहार की उसको समर्थन देंगे। पूर्णिया के Rupauli से जीते निर्दलीय विधायक Shankar Singh. आपको बताएं कि Shankar Singh ने Rupauli में जेडीयू के कैंडिडेट को ही हराया। जी हाँ, पूर्णिया के Rupauli में जो विधानसभा उपचुनाव हुआ उसमें Shankar Singh बतौर निर्दलीय चुनाव मैदान में उतरे और उनके सामने कलाधर मंडल बतौर जेडीयू कैंडिडेट मैदान में थे और दूसरी तरफ आरजेडी कैंडिडेट बीमा भारती भी मैदान में ताल ठोक रही थी। यानी मुकाबला त्रिकोणीय था और इस त्रिकोणीय मुकाबले में निर्दलीय Shankar Singh बाजी मार ले गए। तो Shankar Singh ने अब सीएम नीतीश कुमार को समर्थन देने का ऐलान कर दिया है। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। हम आपको बताएं कि जदयू के साथ आने का जो न्योता उन्हें मिल रहा था, बार बार इस तरह की खबरें आ रही थी कि जेडीयू के तमाम जो बड़े नेता हैं Shankar Singh के संपर्क में हैं और अब खबर जो निकलकर सामने आ रही है अंदर से कि जदयू के साथ अब आएंगे Shankar Singh, जो निर्दलीय चुनाव जीत कर आए हैं Rupauli से। हम आपको बताएं कि इसको आधिकारिक रूप से अभी अब ऐलान किया जाएगा और आधिकारिक तौर पर एक मंच पर दोनों दिखेंगे और माना यह जा रहा है कि Shankar Singh के सीएम नीतीश के समर्थन में आने से जेडीयू एक साथ कई मोर्चों पर मजबूत होगी। तो ये बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है बिहार के सियासी गलियारे से। आज सियासत का सुपर संडे कह लें तो कोई गुरेज नहीं होगा, क्योंकि जिस तरह से रविवार को बड़ा ऐलान कर दिया गया निर्दलीय Shankar Singh की तरफ से कि वो जेडीयू का साथ देंगे, नीतीश कुमार का साथ देंगे। हम आपको बताएं कि दरअसल जो Rupauli में बीमा भारती जदयू प्रत्याशी के तौर पर पिछले कुछ चुनावों में लगातार सफल हो रही थी। वर्ष 2020 में भी Rupauli में बीमा भारती ने जदयू के टिकट पर चुनाव जीता था, लेकिन इसी वर्ष जब सीएम नीतीश कुमार ने महागठबंधन का साथ छोड़कर एनडीए में आने का फैसला लिया तो बीमा भारती ने विद्रोही तेवर दिखाए और वह एनडीए छोड़कर आरजे जेडीयू छोड़कर आरजेडी में चली गई और साथ ही विधानसभा की सदस्यता से भी उन्होंने इस्तीफा दे दिया और लोकसभा चुनाव में आरजेडी के टिकट पर चुनाव मैदान में उतर गई थी। बीमा भारती हालांकि लोकसभा चुनावों में उनकी बुरी हार हुई और उसके बाद फिर से बीमा भारती, जिस Rupauli से उन्होंने इस्तीफा दिया था, वहां पर चुनाव लड़ने आ गई और उन्हें आरजेडी कैंडिडेट के तौर पर मैदान में उतारा गया Rupauli विधानसभा उपचुनाव में। लेकिन यहां भी बीमा भारती की बुरी हार हुई और Shankar Singh बनाम जेडीयू के कलाधर मंडल के बीच मुकाबला हुआ, जिसमें निर्दलीय Shankar Singh बाजी मार ले गए। तो ये बड़ी खबर आपको बताएं कि जिस तरह से अभी खबर निकलकर सामने आ रही है कि Shankar Singh जो Rupauli विधानसभा उपचुनाव में विजयी हुए हैं, उन्होंने सीएम नीतीश कुमार को अपना समर्थन देने का ऐलान कर दिया है। हम आपको बताएं कि अभी विधानसभा में अगर बात करें कि किसकी कितनी ताकत है, तो सीएम नीतीश कुमार को Shankar Singh का साथ मिलने के साथ ही जदयू काफी मजबूत हो जाएगी। मौजूदा समय में अगर बात करें तो जदयू के कुल सैंतालीस विधायक हैं। Shankar Singh अगर जदयू की सदस्यता लेते हैं तो इससे सीएम नीतीश के दल में विधायक जो उनके हैं उनकी संख्या में इजाफा होगा। साथ ही अगले विधानसभा चुनाव के पहले Shankar Singh के साथ जदयू पूरे सीमांचल के इलाके में जदयू को मजबूत करने की रणनीति पर काम कर सकती है। यानी जिस तरह से Shankar Singh के बारे में आपको बता दें कि Shankar Singh पहले Rupauli से बतौर लोजपा विधायक चुनाव जीत चुके हैं, लोजपा के पार्टी से चुनाव जीत चुके हैं और इस बार फिर उन्होंने बतौर निर्दलीय जीत हासिल की है। काफ़ी पैठ रखते हैं और जिस तरह से लोकसभा चुनाव में खबर निकलकर सामने आई कि पप्पू यादव को उन्होंने अपना समर्थन दिया और पप्पू यादव चुनाव जीत गए थे, तो Shankar Singh की Rupauli इलाके में बड़ी पैठ है और अब जेडीयू के साथ आने से और जेडीयू जदयू की ताकत बढ़ जाएगी। नीतीश कुमार की ताकत पूर्णिया इलाके में, सीमांचल इलाके में काफी बढ़ जाएगी Shankar Singh के आने से। बने रहिए darsh news के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।